नमस्कार दोस्तों SG Education YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में एक बार फिर से सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है दोस्तों, क्योंकि अभी जो है इंडियन आर्मी है उसके पक्ष में सरकार ने फैसला लिया है और अग्निवीरों का जो कार्यकाल है उसको बढ़ा दिया गया है और उनकी तनख्वाह भी बढ़ा दी गई है। उसके अलावा और भी जो कई फैसिलिटीज़ है वो उनको दी जाएगी। इस वीडियो में आगे आपको बताऊँगा कि अग्निवीरों का अब कार्यकाल कितने साल हो चुका है, उनकी तनख्वाह कितनी बढ़ाई गई है और बहुत सी पोस्टें उनको अब परमानेंट करने की भी बोल दिया है। तो कहीं ना कहीं बड़ी खुशखबरी निकल करके आ रही है हमारे फौजी भाइयों के लिए। तो वीडियो को अभी से लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और पिछली वीडियो पर आपने इतना प्यार दिखाया उसके लिए दिल से शुक्रिया। आप ऐसे ही प्यार दिखाते रहिएगा, मैं आपके लिए ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा और शिक्षा से जुड़ी हुई सभी जानकारियाँ सबसे पहले सबसे स्पष्ट और सटीक रूप में आपके सामने लेकर के आता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि अग्निवीरों का जो कार्यकाल है वो कितना कर दिया गया और क्या कुछ चेंजिंग किया गया है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अग्निपथ स्कीम है उसको एक बार फिर से रीलॉन्च किया गया है सरकार के द्वारा, ठीक है दोस्तों। और उसमें अब क्या चेंजिंग किया गया है, सबसे पहला चेंज तो ये है कि 25% से लेके 60% जो कैंडिडेट है ना उनको परमानेंट किया जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं बड़ी बात है। और ख़ासकर कहा गया है कि टेक्निकल जो पोस्ट है उनको परमानेंट किया जाएगा। उसके अलावा जो चार साल का कार्यकाल था ना, अब उसको बढ़ा करके कर दिया गया है सात साल। यानी कि अब जो है अग्निवीरों की जो पोस्ट है, अग्निपथ की जो पोस्ट है वो अब सात साल के लिए एप्लीकेबल होगी, यानी कि ड्यूटी सात साल तक करनी होगी। उसके बाद में जो है आफ्टर डेथ जो है फैमिली को पेंशन भी देने की अब योजना की गई है। ट्रेनिंग पीरियड भी आपका चौबीस हफ्ते से बढ़ा करके बयालीस वीक कर दिया गया है। सैलरी भी आपकी बढ़ाई जाएगी, पोस्ट भी आपकी बढ़ाई जाएगी। और उसके अलावा पैंतालीस दिन की जो है आपको हॉलीडेज डेज भी दी जाएगी, यानी छुट्टियां दी जाएगी कम से कम पैंतालीस दिन की, ठीक है दोस्तों। और जो फ्रेश जॉइनर है ना दोस्तों, उनको अग्निवीर नाम से अब कॉल नहीं किया जाएगा। ये एक बड़ी बात निकल करके आ रही है, ठीक है दोस्तों। और जो अग्निपथ स्कीम है उसको चेंज करके कर दिया गया है अब सैनिक समन स्कीम, ठीक है दोस्तों। और टोटल पैकेज जो है अब आपका बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, इकतालीस लाख रुपए, यानी कि सात साल की आपकी जो जॉब का टाइमिंग कर दिया गया है और जो टोटल पैकेज आपका वो इक्कीस लाख से बढ़ा करके कर दिया गया है इकतालीस लाख रुपए, ठीक है दोस्तों। और उसके अलावा सात साल के बाद में गारंटीड जॉब्स प्रोवाइड की जाएगी। यह भी कहा गया है कि दोस्तों अगर आप सात साल अग्निपथ या अग्निवीर की जॉब करके आते हैं, जिसका नाम चेंज करके कर दिया गया है सैनिक समन स्कीम, तो उसमें जॉब करके अगर आप जाते हैं रिटायरमेंट के बाद तो गारंटीड आपको जॉब प्रोवाइड करवाई जाएगी, ये भी कहा गया है। उसके अलावा ऑल सेंटर वैकेंसी जो है उन पर पंद्रह परसेंट रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और in case of death soldier gets all reputation of warrior, जो एक वरियर की जो होती है ना रेपुटेशन, वैसी ही रेपुटेशन जो है जो सोल्जर है उनकी दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा देखिएगा आगे क्या कहा गया है वो देख लीजिएगा। तो स्कीम जो है इसका नाम बदल करके जो है वो कर दिया गया, वो मैंने आपको बता ही दिया कि इस स्कीम को अब कहा जाएगा सैनिक समन स्कीम। ठीक है दोस्तों, और इसका जो चार साल से समय बढ़ा करके सात साल कर दिया है, बाईस लाख रुपए थी पहले पैकेज, उसको बढ़ा करके इकतालीस लाख कर दिया गया है। और उसके बाद में जो है आफ्टर डेथ पहले पचास लाख रुपए मिलते थे, अब पिचहत्तर लाख रुपए दिए जाएंगे। और उसके अलावा दो साल जो है अब वैकेंसीज को जो बढ़ा दिया गया आपकी जॉब टाइम को, और पंद्रह पहले दस परसेंट रिलैक्सेशन था, पंद्रह परसेंट रिलैक्सेशन मिलेगा। ठीक है दोस्तों, और ट्रेनिंग जो पीरियड आपका चौबीस साल से बढ़ा करके बयालीस, सॉरी चौबीस हफ्ते से बढ़ा करके बयालीस हफ्ते यानी बयालीस वीक्स कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो और आपकी जो हॉलीडेज़ पहले तीस दिन की थी उनको पैंतालीस दिन कर दिया गया है। तो कहीं ना कहीं फौजी भाइयों के लिए एक बड़ा फैसला सरकार की तरफ से लिया गया है। ठीक है दोस्तों, और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर तेईस जून जो है राजनाथ सिंह ने इस पर डिक्लेयर कर दिया, तेईस जून से अप्लीकेबल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कहीं ना कहीं एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है फौजी भाइयों के लिए। बेसिकली मैं शेयर करने की बोलता नहीं हूँ, लेकिन हमारे फौजी भाइयों के नाम है, देश देशवासियों के नाम है, और जो हमारे सैनिक हैं जो हमारी सेवा में दिन रात लगे रहते हैं, तो उनके नाम ये स्कीम अब निकाली गई है, उसमें कुछ ना कुछ बेनिफिट उनको दिया गया है। तो कहीं ना कहीं इसको शेयर करना बनता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और सभी जो हमारे फौजी भाई हैं उन तक शेयर करके इस वीडियो को पहुंचा दीजिएगा। सबसे पहले आपके लिए मैं रिकॉर्डिंग करके डाल रहा हूं, अभी तक मेरे को नहीं लगता कि यूट्यूब पर काफ़ी चैनलों ने डाली होगी, अभी तक तो ये अपडेट मैंने देखी नहीं है। तो एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है agniveer भर्ती के बारे में। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक तो करना ही करना है, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में, और कमेंट में जय हिंद ज़रूर लिख देना। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।